Hello guys, welcome back to our channel. My name is sonam chauhan। तो आज की हमारे क्लास का टॉपिक है president of the common house, यानी कि जिसको स्पीकर बोला जाता है, यानी कि जो हाउस ऑफ कॉमन है, कॉमन सदन है, उसके अध्यक्ष को नॉर्मली हम स्पीकर बोलते हैं। तो आज इस स्पीकर के बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे इस लेक्चर के माध्यम से, ताकि हर एक छोटे से छोटी इन्फॉर्मेशन इस लेक्चर में हम डिस्कस कर सकें। और साथ में यानी कि बहुत सारी चीज़ें इससे रिलेटेड हम डिस्कस करेंगे, जैसे कि उनको इलेक्ट कैसे किया जाता है और जो स्पीकर होते हैं उनका मतलब निर्वाचन कैसे होता है और साथ में उनकी क्या पावर्स है, क्या शक्तियाँ हैं, वो कैसे काम करते हैं। क्योंकि जब जब से ये ब्रिटिश वाली सीरीज़ स्टार्ट हुई है, हम यूके के बारे में पढ़ रहे हैं, उसके कॉन्स्टिट्यूशन के पॉलिटिकल प्रोसेस के बारे में पढ़ रहे हैं। तो हमने पीएम के बारे में पढ़ा, लोक जो लोक सदन है, house of common, house of lord के बारे में पढ़ा, एग्जीक्यूटिव जो प्रोसेस है उसके बारे में पढ़ा। एंड देन सबसे जो मेन जो इसमें माना जाता है कि भाई जो हाउस ऑफ कॉमन होता है उसमें मेन जो पावरफुल जो पोस्ट होती है वो स्पीकर की होती है। तो आज इस वीडियो लेक्चर में हम यही चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन फिर भी अगर कोई भी अब तक का कोई भी ऐसा कंपैरेटिव जो गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स आपका जो पेपर है इससे रिलेटेड कोई भी आपका, आपका ऐसा क्वेश्चन जो आप पूछना चाहते हो या कुछ ऐसा कन्फ्यूजन तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हैं। बाकी आप सभी को पता है भाई, लाइक कर देना, शेयर कर देना, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है कुछ इंपॉर्टेंट, जाकर के चेकआउट ज़रूर कर लेना, क्योंकि ऑल वीडियोस हैं कुछ जिनमें इंडिविजुअल जैसे ब्रिटेन के बारे में, यूके यूएसए के बारे में, स्विट्जरलैंड के बारे में काफ़ी कुछ आपको वीडियोस वहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगी, ठीक है। बाकी भाई टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहाँ पर इसकी जो पीडीएफ है, अगर आपको नोट्स में चीज़ें चाहिए, यही सीरीज़ पूरी लिखी हुई चाहिए तो वो वहाँ पर आपको मिल जाएगी, ठीक है। अब तक की जितनी भी क्लासेस हो चुकी हैं उनकी पूरी जो नोट्स है वो वहीं पर प्रोवाइडेड हम करा देते हैं। तो चलिए अब वीडियो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो भाई देखिए, जब हम बात करते हैं स्पीकर की, तो स्पीकर का मतलब तो वैसे तो हम ये समझ रहे हो कि स्पीकर का मतलब होता है जो इंसान बोल सकता है वो स्पीकर होता है। जेन्युइन मीनिंग्स तो ये निकलता है ना कि स्पीकर है इसका मतलब ये बोलेगा, है ना, एक लिसनर होता है, एक स्पीकर होता है। बट यहाँ पे पॉलिटिकल कुछ ऐसी प्रोसेस होती है, कुछ ऐसी एक्टिविटी होती है। अगर हम पार्लियामेंट्री एक्टिविटी की बात करें, यूके के पार्लियामेंट्री एक्टिविटी की बात करें, तो वहाँ पे स्पीकर का मतलब बोलना नहीं होता है। वो क्या होता है इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले, ज़्यादा कंफ्यूजन में क्रिएट नहीं कर देना चाहते। तो कॉमन सदन का जो अध्यक्ष होता है वो स्पीकर कहलाया जाता है, ठीक है। यानी कि हाउस ऑफ कॉमन के जो प्रेसिडेंट होते हैं उनको हम स्पीकर बोलते हैं। उसका जो, उसकी जो पोस्ट होती है वो बहुत ही रिस्पेक्टफुल वाली, बहुत ही प्रतिष्ठा, बहुत गौरव, यानी कि बहुत ग्लोरियस टाइप की और पावरफुल होती है, ठीक है। वो इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण ये इनका पोस्ट है, इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण इनका स्थान माना जाता है कि इससे ऊपर कोई भी नहीं होता भाई। इस पे लोक सदन में अगर कोई भी बड़े से बड़ा अगर राजा भी बैठा ना तो भी वो उनसे ऊपर नहीं है, क्योंकि उस समय पे उस सदन में जो पोस्ट है, जो स्पीकर है, उनसे ऊपर उस समय कोई नहीं है। फिर बाहर जा कर के वो अलग बात है, लेकिन उस समय पे वो सबसे पावरफुल है। अब थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं कि अध्यक्ष यानी कि जो स्पीकर है उनका निर्वाचन कैसे होता है, इलेक्शन ऑफ स्पीकर। तो कॉमन सदन अपने मेंबर्स में से ही स्पीकर का निर्वाचन करता है। भाई स्पीकर का तो ऐसे तो नहीं है कि भाई अपना वोटिंग डलेगी, पता नहीं कहाँ से क्या आ, मतलब चॉइस में आएगा निकाल करके, नहीं ऐसा कुछ नहीं। अपने ही मेंबर्स में से जो लोक सदन जो हाउस ऑफ कॉमन के मेंबर्स होते हैं उन्हीं में से किसी एक को स्पीकर का स्पीकर को चुना जाता है। लेकिन इसके लिए राजा की औपचारिक स्वीकृति लेनी पड़ती है, यानी कि नॉर्मली भाई राजा से परमिशन लेनी होती है, ठीक है, ठीक। तो प्राचीन समय में अगर हम थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में जाते हैं तो उस समय में राजा ही स्पीकर की नियुक्ति करता था। जब स्पीकर के चुनाव की प्रथा शुरू हुई, ये जो पूरा रिचुअल्स जब स्टार्ट हुआ, तब भी राजा ही एक, एक, एक किसी बुद्धिमान, किसी बहुत ही इंटेलिजेंट को, कोई बहुत ज़्यादा विद्वान ऐसे व्यक्ति का ही नाम प्रस्तुत करता था और फिर सदन को उसको निर्वाचित करता था, ठीक है। आज भी जिस सदस्य को, जिस मेंबर्स को सदन के स्पीकर के लिए चुना जाता है, उसके लिए राजा की स्वीकृति लेना आवश्यक होती है। चुनाव के बाद सदन आरंभ होने से पहले या सदन आरंभ होने से लेकर के उसके भंग होने तक जो स्पीकर है वो वहाँ पर काम करता रहता है, वो वहाँ पर बना रहता है। यदि आम चुनाव के बाद भी वह सदन का सदस्य चुना जाता है, स्वस्थ है तथा फिर से स्पीकर वो बनना चाहता है, तो सदन उसे फिर से स्पीकर के लिए निर्वाचित कर सकता है, ठीक है। भी जबकि दलों की स्थिति बदल चुकी है, ठीक है, और कहने का मतलब है कि बहुमत प्राप्त दल चुनाव के बाद अल्पमत में बदल गया, यानी कि जिसकी मेजोरिटी थी अब वो मेजोरिटी में नहीं है, लेकिन फिर भी जो स्पीकर होता है अगर वो दोबारा चाहे, वो स्वस्थ है और उसको निर्वाचित किया जा सकता है और इसलिए उसे पुनर्निर्वाचित करते रहते हैं। वास्तव में स्पीकर के चुनाव संबंधी जितनी भी सलाह होती है, एडवाइस होती है, प्रधानमंत्री संसद जो सेशन होता है, पार्लियामेंट्री सेशन होता है, उसके स्टार्टिंग होने से पहले अन्य दलों के नेताओं के साथ वो कर लेता है, ठीक है, यानी कि सेशन स्टार्ट होने से पहले ही उसको अपॉइंट कर लेना ज़रूरी होता है। स्पेशल उसे एक ऐसा उस समय करना पड़ता है, प्रधानमंत्री को ये काम उस समय पे करना पड़ता है जब जब पुराना स्पीकर अवकाश यानी कि छुट्टी ले लेता है या वो छुट्टी पर चला जाता है या उसकी मृत्यु हो जा हो गई हो, यानी कि कुछ ऐसा कुछ ऐसी इंसिडेंट हो गया हो, कुछ ऐसी स्थिति आ गई हो। प्रधानमंत्री पहले तसल्ली कर लेता है कि उसकी पसंद के सांसद का कोई सदस्य विरोध नहीं करेगा, ठीक है। ये सबसे अपना पूछ पूछ लेगा कि भाई इस सदस्य को हम स्पीकर के लिए अपॉइंट करना चाहते हैं, अगर आपकी कोई ऐसी राय है, आप इसमें खुश नहीं है तो बता दो, और, और सब कुछ ठीक है तो ये सब क्लैरिफाई वो पहले से ही कर लेता है। नाम निर्देशन के बाद में, यानी कि वहाँ पे जब नाम का नाम का अपना वहाँ पे दे दिया जाता है कि ये जो सदस्य स्पीकर बनेंगे, उसके बाद में सदन के दो साधारण सदस्य यानी कि नॉर्मल कोई भी मेंबर्स उनका अनुमोदन करते हैं। स्पीकर का जो चुनाव होता है एक नियमित कार्यक्रम सा होता है, एक नॉर्मल मतलब प्रोग्राम सा होता है। तो इस प्रोसेस को स्टार्ट करते हुए सदन का जो क्लर्क होता है वो दाएँ तरफ यानी कि अपने लेफ्ट साइड सॉरी राइट साइड हाथ की अंगुली से, यानी कोई भी एक अंगुली से उसके सदस्य की ओर एक तरीके से साइन देता है, इशारा करता है, जिसके द्वारा फिर बाद में जो स्पीकर होता है उसका नाम प्रस्तावित होना होता है और फिर उठकर उसकी ओर संकेत करता है जिसे स्पीकर के नाम से अनुमोदन करना होता है। इसके अतिरिक्त और कोई प्रस्ताव नहीं रखा जाता है, यानी कि बस एक छोटा सा प्रोग्राम होता है कि एक नॉर्मल से जो मेंबर्स, मतलब नॉमिनेशन तो देखो पहले से हो जाता है स्पीकर का नाम का कि भाई ये स्पीकर होंगे, अपॉइंट किए जाएंगे, बट जो साधारण से वहाँ पर मेंबर्स होते हैं, जो नॉर्मल मेंबर्स होते हैं, वहाँ पर वो खड़े होकर के अपने राइट साइड उस व्यक्ति की तरफ इशारा करते हैं, वो खड़ा होता है। तो ये पूरा एक प्रोसेस होता है, ठीक है। और बाद में इस पद पर निर्वाचित स्पीकर के लिए फिर तालियां बज जाती हैं, है ना। वो तो फाइनली होता है ना कि जब कोई पोस्ट अपॉइंट हो जाता है, ठीक, उसके लिए क्लैपिंग हो जाती है। निर्वाचन के बाद स्पीकर सारे सदस्यों के साथ हाउस ऑफ लॉर्ड, जो हाउस ऑफ कॉमन है, उसके दरवाजे पर जाता है तथा उनसे उन प्रिविलेज के लिए जो विशेषाधिकार उनके लिए प्रार्थना करता है जिसका सदन मतलब कई सदियों से उपयोग करता रहा है। मतलब एक रिचुअल्स होता है, एक ओथ होती है, वह कहता है इस ये एक ओथ लेता है कि हे महामहिम, मैं अपने साम्राज्य के प्रति संपूर्ण विनम विनम्रता आभार रहित आपसे प्रार्थना करता हूँ कि अब मेरा ये कर्तव्य है और मैं हाउस ऑफ कॉमन के सभा सभासदों की ओर से साम्राज्ञी से निवेदन प्रार्थना करूँ कि उनके प्राचीन और स्थापित जो प्रिविलेज है उन्हें प्रदान करें। और जो लॉर्ड चांसलर होता है वो क्राउन की ओर से विशेष अधिकार उन्हें प्रदान कर देता है। जस्ट रिचुअल्स, क्योंकि सदियों से चली आ रही है प्रथाएं हैं, तो ये इस तरीके की प्रथा उन उसको मतलब ये कंप्लीट करना होता है। कुछ ओथ वगैरह होती है, जैसे शपथ पत्र होता है ना, शपथ लेते हैं किसी भी अपॉइंटमेंट से, अपॉइंटमेंट लेने के बाद में एक शपथ ली जाती है कि भाई जो मेरा वर्क है मैं पूरी निष्ठा के साथ में इसको कंप्लीट करूंगा, तो जो भी विशेषाधिकार है आप मुझे देने की कृपा करें। तो इसलिए जो लॉर्ड चांसलर होता है वो उसको वहाँ पे प्रोवाइड करा देता है, ठीक है। मतलब स्पीकर को अपॉइंट करने के लिए कुछ ज़्यादा इसमें तामझाम नहीं होता, एक नॉर्मल सा रिचुअल्स होता है, प्रोग्राम होता है। अब आगे जानते हैं कि जो स्पीकर हैं उनकी क्या पावर है, क्या फंक्शन है, कि भाई वो कैसे काम करते हैं। तो कॉमन सदन के जो अध्यक्ष होते हैं, जो स्पीकर होते हैं, वो उस होने के नाते स्पीकर वाद विवाद जो भी कंट्रोवर्सी होती है, जो भी वहाँ पर आ, किसी भी टॉपिक को लेकर के उनको कंट्रोल करता है, उनको नियंत्रण में लाता है और सदस्यों को बोलने की आज्ञा देता है। यदि एक साथ दो सदस्य उठ जाए तो वो उस बात का निर्णय करता है भाई किसको पहले बोलना है, किसको बैठना है, ठीक है। वैसे जो स्पीकर का ध्यान पहले आकर्षित करता है वो उसी को बोलने की आज्ञा देता है, यानी कि स्पीकर खुद से किसी भी वाद विवाद में कभी भाग नहीं लेता है, वह ना ही अपना वोट देता है, ठीक है। केवल उस परिस्थिति में जब मत बराबर हो, जब टाई की स्थिति होती है ना कि भाई इधर भी इतने ही मत वोटिंग है, उधर भी दूसरी साइड भी उतने ही वोट है, तब जाकर के उसके पास एक प्रिविलेज होता है कि वो बीच में अपना एक डिसीजन देता है। तो एक निर्णायक मत के रूप में वो वहाँ पे अपना प्रयोग करता है मत का, और कुछ नहीं होता है। वो किसी पार्टी से रिलेट नहीं करता है, क्योंकि जब वो स्पीकर बनता है तभी उस वो जिस भी पार्टी से पहले होगा वो उसके बाद में बनने के बाद में तभी उसके पार्टी से वो रिलेशन खत्म हो जाता है। जो अध्यक्ष यानी कि जो स्पीकर होते हैं उनके पद की जो गरिमा होती है, जो उनके लिमिटेशन होती है, उसकी शक्तियों की समीक्षा करते हुए यहाँ पे हरमन फाइनर ने लिखा है कि स्टेटमेंट दिया है कि किसी अद्भुत की कितनी अद्भुत बात है, कितनी मतलब इनक्रेडिबल ये बात है कि वो 600 से अधिक सांसदों को एक स्पीकर आसानी से अंकुश में रखता है, है ना। ये सोचने वाली बात है कि अलग-अलग डिपार्टमेंट के अलग-अलग मिनिस्टर्स बैठे हुए हैं, सब अपना डोमिनेट अपने तरीके से करते हैं, सबके पास पावर्स है, लेकिन ये जितने भी यहाँ पे मेंबर्स बैठे हैं उनको कंट्रोल कौन करता है, सिर्फ एक स्पीकर करता है। तो वहाँ पर मानने वाली बात है कि स्पीकर के पास एक्चुअल में बहुत ज़्यादा पावर होती है इस पोस्ट के आधार पर, ठीक है। I hope so यहाँ तक की चीज़ें आपको क्लियर आउट हो चुकी होंगी, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट, कन्फ्यूजन, कोई क्वेश्चन है पूछना चाहते हो अपने नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हो। बाकी आप मुझे इंस्टा पर भी डीएम कर, कर सकते हो, वहाँ भी हम कोशिश करते हैं कि जो डीएम स्टूडेंट करते हैं उनको हम पढ़ें, उनका जो क्वेश्चन है उनको वहाँ पर, अ, एक सही आंसर उनको दे पाएँ। तक की वीडियो अगर आपको पसंद आए तो भाई लाइक कर देना, इन्फॉर्मेटिव लगी है तो भी लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने जो भी, अ, सोशल मीडिया हैंडल्स उनको इसका लिंक जरूर शेयर कर-, करते रहना चाहिए। और साथ में अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इनको प्रेस ज़रूर कर लेना ताकि हर एक वीडियो का या जो भी अपडेट होती है उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। सो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।